हे गाईज, विलकम बेक टो अभ्यूदे क्लासेज यूपी आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं हमारे कंपल्सरी विशे, सिक्छर के सिध्धानत अमपिदिया जो हमारा कंपल्सरी विशे है यानि के प्रिंस्पल एंड मेथर्स आफ टीचिंग उसका असाइमेंट पहला असाइमेंट नमबर वन जो है हमारा सिक्छर की ओधारडा और विविन सिध्धानतों का वरणन करें इस पर आज हम चर्चा करने वाले हैं अगर आप चैनल पर नहीं हैं तो प्लीज सब्सक्राइब अभ्यूदे क्लासेज यूपी तो चलिए देखते हैं अपना असाइमेंट फर्स्ट अगली वीडियो में हम असाइमेंट सेकेंड के बारे में चर्चा करेंगे अगर आपको उसमें से किसी भी सब्सक्र की असाइमेंट क्या वशक्ता पड़ती अपने शिक्छर विशा से संबंदित आप इन में से किसी भी सिक्षर विससे हैं आपको इसकी assignment क्या सकता है तो आप एक बार चैनल पर चेक कर सकते हैं इसकी playlist भी हमने तयार कर दिया है आपको playlist भी ये 3rd semester assignment करके मिल जाएगी ठीक है तो एक बार आप चेक कर सकते हैं इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हमारे compulsory इसका पहला assignment है, दूसरा assignment हम नेक्ष वीडियो में चर्चा करेंगे, पहले इस पर देखते हैं कि इसमें क्या लिखना है हमें, सिक्षर की अधारणा और विभिन सिधान्तों का वरणन करें, okay, सबसे पहले हम लिखते हैं इसमें, ट्रस्ताओना, हेडिंग लिखेंगे introduction या प जहां सिक्षड होगा महां सीखना भी होना चाहिए सिक्षड द्वारब विद्यार्थियों में परिवर्तन लाया जाता है वह समाज में जो वांचित परिवर्तन समझे जाते हैं उनको विचार पुर्वक विद्यार्थियों में लाने की चेश्टा करता है क्योंकि इन परिवर्तनों को ही शीखना कहते हैं सिक्षा का संबंद सीखने के मनुविज्यान से गहरे रूप से समझा जाता है इस कारण ही अनेक विद्वान मानते हैं कि सीखने के सिध्धान थी सिक्षर के सिध्धान के अधार सीला होनी चाहिए सिक्षड एक जटिल प्रक्रिया है यह हम सभी को पता है सिक्षड एक जटिल प्रक्रिया है सिक्षड एक समाजिक भी प्रक्रिया है तथा यह इसे हम त्री दुरुवी प्रक्रिया भी कहते हैं इसका मूल उद्देश्य बालक के बेवहार में बदलाव लाना है। सभी को पता है सिक्षड का जो मूल उद्देश्य होता है वो बालक के बेवहार में वानशित परिवर्तन यानि की बेवहार में बदलाव लाना एक अच्छा परिवर्तन लाना है। ठीक है? इसके लिए समय समय पर अनेक सिक्षड विधियों, प्रविधियों का निर्मार सिक्षा मनुवैज्यानी को द्वारा किया जाता है। इसी क्रम में सिक्षा तथा सिक्षड की ओधारडा में अधिगम भी जुड़ गया है। अधिगम मतलब की सीखना। संपूर सिक्षा प्रडाली का केंदर बिंदु अधिकम है। अता एक सिक्षक से यह उमीद की जाती है कि वह सिक्षड को प्रभावसाली बनाने के लिए सिख्षड की समान्य तथा मनुवेज्ञानिक सिध्धान तथा सिख्षा की सुत्रों की अवशक्ता नुशार प्रयोग करें ठीक है? ओके इतना क्लियर है? समझ में आया है प्रस्तावना कैसे लिखते हैं? यह हमारा इंट्रोडक्षन है पूरा ऐसे हम प्रस्तावना यानि की इंट्रोडक्षन सबसे पहले लिखते हैं अब आगे देखते हैं हम सिख्षड की अर्थ एवं उसकी परिभाशा क्या है? इस पर चर्चा करते हैं उसके बाद हम इसकी विसेस्ताएं देखेंगे फिर हम इसके जो सिध्धान्त है जो की दो प्रकार के होते हैं समाने सिध्धान्त और मनुवैग्यानिक सिध्धान्त उस पर चर्चा करेंगे सबसे पहले देखेंगे इसके अर्थ और परिभाशा तो हेडिंग लिखेंगे सिख्षड का अर्थ एवं परिभाशा इसमें देखते हैं सिक्षड का और्थ है सीखना ठीक है सिक्षड एक समाजिक प्रक्रिया है जैसा कि अभी हमने उपर समझा था तथा सिक्षड सब्द अंग्रेजी भासा के teaching का हिंदी रुपान्तरड है हम सभी को पता है teaching को हिंदी में हम सिक्षड कहते हैं और सिक्षड को अंग्रेजी में हम टीचिंग कहते हैं ठीक है किसी विशेवस्त को माध्यम बना कर सिक्षड एवं सिक्षार्थी के बीच विचारों की आदान प्रदान या परसपर अंतक्रिया यानि की इंट्रेक्शन को सिक्षड कहते हैं विचारों के परसपर आदान प्रदान यानी की या इंट्रेक्शन को हम सिक्षड कहते हैं अधिगम की अपेक्षा सिक्षड का प्रत्य जटिल होता है क्योंकि समाजिक दर्शन, समाजिक मानेताएं, सासन का स्वरूप, आदी सिक्षर के स्वरूप को प्रभावित करते हैं वस्तुता सिक्षर का समाने अर्थ सीखना या सीख देना होता है वर्तमान में सिक्षर को त्रीध्रुवी, जैसा कि अभी हमने उपर समझा था त्रीध्रुवी के सनरचना के रूप में स्विकार किया गया है अभी हमने उपर आपको बताया था ये एक त्रीध्रुवी प्रक्रिया या सनरचना है जिसमें एक सिक्षक होता है, सिक्षार्थी होता है, तो था पाठिक्रम होता है ठीक है पाठिक्रम होता है इसके वज़े से अंतक्रिया होता है पाठिक्रम कोई लेकर सिक्षक और सिक्षार्थी के मद्ध्य इसलिए ये एक त्री ध्रुवी प्रक्रिया है ठीक है इसको हम ध्यान में रखेंगे और ये किसने का है वो भी हम ध्यान में रखेंगे ये किसने क को परिवर्थित करने की तक्निकी है, सिक्षर का एक प्रमुख हिस्षा सिक्षर विधियां जो सिक्षर को प्रभावशाली बनाती है ठीक है आगे देखते हैं विभिन दर्शनों संस्कृतियों तथा देश के समाजिक स्वरूप के अधार पर सिक्षर के अर्थ को तीन भागों में वर्गी कृत किया गया है कौन-कौन से वो तीन भाग है इस पर अभी हम आगे चर्चा करेंगे सबसे पहले जान लेते हैं कौन-कौन से होते हैं एक एक तंत्र में सिक्षर का और दूसरा लोग तंत्र में तथा तीसरा हस्त चेप रही सिक्षर का अर्थ होता है ठीक है अब इन तीनों को एक एक करके हम समझेंगे सबसे पहले हेडिंग लिखते हैं एक तंत्र में सिक्षर का अर्थ इसमें देखते हैं एकतंत्र सासन में तानसाही की एक्षप प्रमुख होती है इस प्रकार के वातावरण में सिक्षप्रक्रिया सिक्षक प्रधान मानी जाती है सिक्षक कक्षा में आदर्स माना जाता है वह छात्रों पर अपना रोप दबाव रखता है और उन पर अपने आदेश रोता था विचारों को बल पूरवक ठूसता रहता है इस सिक्षण प्रक्रिया में छातर सांती पूरवक सिक्षण को सुनने के लिए बात हैं सिक्षण की प्रतेक बात को बीना किसी तर्क के उन्हें श्विकार करना होता है शिक्षक सक्री रहते हैं और चात्र भैविस स्रोता बने बैठे रहते हैं यानि कि इसमें सिर्फ सिक्षक ही प्रमुक माना जाता है शिक्षक को हेड यानि कि प्रधान माना जाता है और इसमें जो होता है इस तंत्र में एक तंत्र के सिक्षर में चात्र सिर्फ एक स्रोता बने बैठे रहते हैं सुनते रहते हैं सिक्षक को और सिक्षक बस सिक्षक सक्रिय रहते हैं वो अपना पढ़ाकर जैसे चला जाता है और सिक्षार्थी बस सुने रहते हैं उसमें न तर्क करते हैं न खुछ करते हैं ठीक है तो यह होगे हमारा एकतं देखते हैं वेह वह मुझे हूए वह तो मैंनेंग् informações के लोग्तंत्र और श्यूंट करना की इच्छा सरोत्तम मानी जाती है इस प्रकार की प्रडाली में शिक्षड भी लोकतंद्री अधार लिये रहता है यहां पर सीख्षक और चातर दोनों सक्रिय रहते हैं ठीक है और उनके मद्स साब्धिक और असाब्धिक अंतक्रिया चलती रहती है कक्षा में सीख्षक के चात्रों को तर्क करने प्रश्ण करने उत्तर पाने तथा अन्य प्रकार की वारतलाप करने के अनिक औशर रहते हैं यहाँ पर चात्र एम सिक्षक दोनों ही एक दूसरे के ब्यक्तितों को प्रभावीत करते हैं ठीक है अर्थात की लोकतंत्र में सिक्षर जो होता है उसमें त लोकतंत्र में शिक्षड का यही अर्थ है कि एक के बीना दुसरा कार्य नहीं हो सकता, दोनों के मद्ध आपश में अंतक्रिया होता है, साब्धिक असाब्धिक अंतक्रिया चलती रहती है, ठीक है, तरक, प्रश्ण, उत्तर, यह सभी चलते रहते हैं, ठीक है, यह हमारा लोक इन समस्याओं को सुलधानी के लिए प्रदान करता है इस प्रकार वो छात्रू की क्रियाओं में हस्तचेप न करके उनकी स्रिजनात्मक छमताओं के विकास की और अपना ध्यान के नरित करता है यह जैसा कि नाम से असपष्ट है यह हस्तचेप रही होता है ठीक है अब कुछ परिभासाइन देख लेते हैं जो कि समस्ट मोंच्ट इंपॉटण है पूचि जाती है इसलिए इसाल पूछ ना है यादरखना इंपार्टन हो और टी मेरोम संस्द लोगवनार में जुकि यह एक प्रण़ kारिक प्रभाव में फवानशीत परिवर्त लनाऊ है यह आगे बढ़ते हैं most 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 important यह इसमें से एक exam में पूछा ही जा सकता objective में जरूर पूछेगा ठीक है अब आगे देखते हैं सिक्षड की विशेस्ता है कौन कौन सी है heading लिखेंगे सिक्षड की विशेस्ता है इसी क्रम में जैसा यहाँ पर दिखाएगा इसी क्रम में ऐसे ही हम assignment लिखते हुए आगे बढ़ेंगे और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो प्लीज एक बार चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर दीजिएगा ठीक है देखते हैं सिक्षड की विशेस्ताओं में सिक्षड वसाधन है जिसके माध्यम से बालक का विकास इस प्रकार किया जाता है कि बालक में परिस्थितियों से लड़ने एवं मुआतावरर में समायोजित होने की छमता आ जाए जो क्रिया अपने लक्ष को जितने ही सरल एवं अच्छे ढंग से प्राप्त कर लेती है वह उतनी ही उत्तम मानी जाती है शिक्षड एक साधन अत्वक्रिया है इसलिए इसकी भी अच्छाई और बुराई अपने लक्ष की प्राप्ति और अप्राप्ति में सम्मिलीत होती है अता सिक्षर की विश्यस्ताएं निम्नलिकित हैं अब इसको हम पॉइंट में लिखेंगे सिक्षर की विश्यस्ताएं जो हैं इसको हम पॉइंट में पॉइंट आउट करते हुए चलेंगे आगे बढ़ेंगे सबसे पहला पॉइंट लिखेंगे सिक्षर सुनियोजित होना चाहिए, दूसरा सिक्षर सुझावात्मक होना चाहिए, तीसरा सिक्षर दया एवं सहानु भूति पूर्ड होता है, चोथा अच्छा सिक्षर प्रेड़ा दायक होता है, पाच्वा अच्छे सिक्षर में व्यक् सी região होना चाहिए अब आगे देखते हैं शिक्षर के सिध्धान सिध्धान को अके इस पर चर्चा कर लिया है कि सिक्षर के सिध्धान्त क्या होते हैं प्रस्तावना में भी हमने देखा और कौन-कौन से सिक्षर के सिध्धान्त है और उसके अंतरगत क्या क्या आएंगे उस पर हम चर्चा करेंगे सबसे पहले देखते हैं हीडेंग लिखेंगे सिक्षर के सिध्धान्त यानि कि प्रिंस सकते हैं सिक्षर के सिधान सिक्षर के समाने सिधान सिक्षर के मनोवग्यानिक सिधान ऐसे बनाएंगे तो ज्यादा अच्छा दिखेगा आपका साइमेंट कॉपी ज्यादा अच्छा लगेगा देखने में अट्रेक्ट्टू लगेगा सबसे पहला हेडिंग इसमें लिखते ह इसमें देखते हैं सिक्षर को प्रभावसाली बनाने के लिए अनेक दार्शनी को सिक्षा वीश्य सग्यों तथा समासास्त्रियों ने अनेक सोध तथा प्रयोग एवं गहन चिंतन किया है जिसके फलच्वरूप सिक्षर के छेतर में अनेक सोध एवं प्रयोग संपन्न किये सिक्षर के छेतर में हुए इनसोध प्रयोग तथा समाने परंपराओं के फलचरूप सिक्षर के समाने सिध्धांत विक्सित हुए हैं जो निम्न प्रकार से हैं अब देखते हैं पहला सिध्धांत जो है निश्चित उद्देश्यों का सिध्धांत इसे देखते हैं निश् चाहिए यह उद्धेश असपस्ट निश्ची तथा पूर्ड परिभासित होना चाहिए निश्ची उद्धेश सिख्षक को प्रभावसाली ढंग से पाठ पढ़ाने में और चात्रों को सफलता पूरों पढ़ने में मदद करता है बीना असपस्ट उद्धेश्यों के पढ़ा इस इसे पूरवध स्ट्रा उसकी से उसक्षरित विठेश्च को पढ़ाना है यूजन का सिध्धान निश्ची तइक इ बने ये ओजन की उसई संपवन नहीं होता है यूजन के सिध्धान के अंतरगत, ठीक है? अब हम देखते हैं बाल केंदृता का सिध्धान, हेडिंग लिखेंगे बाल केंदृता का सिध्धान, इसमें देखते हैं, एक अच्छा सिक्छक सदैव अपने सिक्छड को छात्रो की आशकताओं, छंताओं, रुचियों, अभिर करता है अभी जैसा कि हमने उपर समझा था कि हमारा जो वर्तमान सिख्षा प्रडाली है वह बालकेंद्रित है ठीक है तो बालकेंद्रिता का सिध्धान का ग्यान एक अच्छे सिख्षा को होना जरूरी है क्योंकि उसे अपने बच्चों की छात्रों की आश्यक्ताओं यह हुझा करता है अगर उनकी पत्र नहीं है उसका ज्जात नहीं है तो हमारा श् shorter कारे जो होगा वह सफल नहीं होगा अस फल हो जाएगा ठीक है तो इसलिए बालकेंद्रिता का सिधान जो वह मोई mieszka में यानि कि सबसे पहले जब हम कक्षा सिक्षड करते हैं या हम लोग सिक्षड करने जाते हैं तो हम में शात्रों का जो पूर्व ग्यान है उसे जान लेना अवश्यक है पूर्व ग्यान के अधार पर जब हम उसे पूर्व ग्यान जान लेते हैं उसके अधार पर हम नमीन ग्यान उन्हें सरलता से दे सकते हैं और उन्हें वो चीज समझ में भी आती है इसलिए ये पूर्व अन्वाव का सिध्धान्त इसमें सिक्षड के सिध्धान्त में रखा गया जिसका हम सभी सिक्षकों को नौलेज जरूरी है अब देखते हैं विभक्तिकरर का सिध्धान्त प्रभासाली सिक्षड के लिए विशेवस्त को छोटी छोटी विशे यूनिटों में विभक्त करना ताकि उन्हें हर बिंद अस्पश्ट हो सके यह हमारा विभक्तिकरर का सिध्धान्त होता है ठीक है अब अगला पॉइंट हम देखते हैं शमवाय का सिध्धान्त यानि कि संबंध का सिध्धान्त भी से हम कहते हैं इस सिध्धान्त का अर्थ है किसी भी विशे को जब भी पढ़ाया जाए उसका संबंध विभिन विश्यों के साथ भी अस्पष्ट किया जाना चाहिए विज्ञान आर्ट संगीत आद विशेयों से जोड़ना चाहिए इसी प्रकार के प्रकरण विशे का संबंद उस विशे के अन्य प्रकरणों से जोड़ कर बताना चाहिए यानि कि संबंद वाद का सिदान्त यानि कि समय वाद का सिदान्त इसलिए शिक्छर में जरूरी है इसलिए हमको यह बतायारा जाता है हमारे सिक्छाड काले में क्योंकि जब हम कोई भी सुब्जेक्ट पढ़ाना जाते है उसका विषय से उसको कोर्लेट करके उसका संबन क्यों की हम उसे पढ़ायां तो वह और अधिक शरल और सुगम हो जाता है ठीक है वो और अधिक इंट्रेस्टिंग हो जाता है तता छात्रों को भी रुचकर लगता है और उन्हें अन्य सब्जिक्ट जो होते हैं वो हाड नहीं लगते हैं वो भी इजी लगने लगते हैं अगर दूसरे बिस्यों से हम इसे जोड़क की बुद्धि, शवभाव, योग्यताएं, रुचियम चमताएं एक समान नहीं होती हैं उन्हें भी भिन्नता होती है हम सभी को पता है एक अच्छा सिक्षक अपने सिक्षड को प्रभावशाली बनानी के लिए चात्रों की ब्यक्तिगत भिन्नताओं को द्रिश्टिगत र कारे करके सीखना यानि की लर्निंग बाई डूइंग अधिगम की शरुत्तम विधी है चात्र यदि अपने हाथो और हिर्दे के साथ मिलकर कारे करते हैं शिक्षक उन्हें यह थोचित निर्देशन प्रदान करते हैं तो चात्र स्वैम कारे करके प्रभावशाली विधी से जल्दी और अस्थाई ग्यान प्राप्त करने में शमर्थ हो जाते हैं जैसे कि प्रोजेक्ट विधी डॉल्टन विधी खोज विधी आधि विधियां क्रियात्मक शिक्षड विधियां हैं जिन में चात्र स्वैम कारे करके सीखते हैं यह क्रियाओं का सिधान्त है जिसमें चात्रों को फ्रॉबेल ने काया चात्रों को स्वयम करके सीखना चाहिए लर्निंग बाइडूइंग होनी चाहिए जिसे चात्र स्वयम करके सीखेंगे तो वो ग्यान अधिक समय तक दिर्गकालिक होगा और अस्थाई हो जाता है अब हम देखते हैं सिक्षड के मनुवेग्यानिक विधी या मनुवेग्यानिक शिद्धान्त हेडिंग लिखेंगे सिक्षड के मनुवेग्यानिक शिद्धान्त या विधी इसमें देखते हैं सिक्षा आजकल बालकेंदरी सिक्षा का स्वरूप ले चुकी है जैसा कि अभी हम उपर बताते आ रहे हैं और हम समझते आ रहे हैं ठीक है बालकेंदरी सिख्छा का सम्प्रत्य है मनुवज्ञानिक मनुवज्ञान की इदेन है जिसका तातपर है बालकों की युग्यताओं छमताओं रुच्यों मानसिक अस्तर होता था उनकी आयू आदी के अधार पर सिख्छा प्रदान करना अभी हमने जश्ट उपर समझा था बालकेंदरीता का सिध्धान्त में जो की समाने सिध्धान के अंतरगर्द था ठीक है उनकी आयू आदी के अधार पर सिख्छा प्रदान करना बालकों के मनुवज्ञान को ध्यान में रखते हुए प्रूची और बाल के इंदर प्राइब सिख्छा क्या होती है। हमने अपने पिछले सेमेस्टर में पढ़ लिया है ठीक है देखते हैं इसमें अभिप्रेर्णा तथा रूची सिक्षर प्रक्रिया में महतपुर भूम का निभाती है इस सिध्धान के अनुसार सिक्षक और छातर दोनों ही अभिप्रेरित होकर रूची पुर्वक कारे करते ह फल्स और रूप अधिगम प्रक्रिया अधिक सजीव तथा प्रभावशाली होती है ठीक है यह है हमारा अभिरुची या अभिप्रेर्णा एमम अभिप्रेर्णा का सिध्धान अब देखते हैं अभ्यास एमम आवरिति का सिध्धान अभ्यास एमम आवरिति का सिध्धान थांडाई के सिध्धान के अंतरगत फर्स सेमेश्टर में पढ़ रखाया थीक है तो यह सारे हमारे मनुवेग्यानिक सिध्धानते जिनके अधार पर बालकों की आज की जो बालकेंद्रे सिख्षा प्रडाली है उसको सिख्षा बालकों की सिख्षा दी जाती है इनी सारे है कि यदि अरजित क्यानत का अभ्यास एवं पुन्रवरिति की जाये तो चात्र सरलता से असमरर रख सकते हैं अधा सिख्षप प्रक्रिया में पुन्रवरिति तथा अभ्यास को अवस्य अस्थान दिया जाना चाहिए ठीक है ततपरता का सिधान देखते हैं हेडिंग अली भाते सीखने में रूची नहीं लेते हैं पढ़ाते समय चात्रों की मानसिक परिपकोता का अवस्य ध्यान रखा जाना चाहिए यह था हमारा ततपरता का सिधान अब हम आगे देखते हैं परिवर्तन विश्राम तथा मनुरंजन का सिधान यह हमारा काफी important point है इसको द चाहिए साथी सिख्षक अधिगम प्रक्रिया में आशकता नुशार विश्राम तथा मनुरंजन की भीवस्ता होनी चाहिए जिससे की छात्रों के मस्तिसकों को विश्राम मिल सके और फिर विए अधिक ताजा होकर आगे के अधिगम के लिए तहार हो सके यह हमारी जो point है य सिख्षकों क jsem चाहिए कि अगर सिख्षकों को इस सिदान को इस सिदान से रूब्रू नहीं रहेंगे गे तो आमारे सिख्षकर कारे को और दें करते कि वा और अधिक रूच्कर बनाते हैं कुछ मनुरंजन एक्जामपल देकर जैसे कहानी कविता सुना कर हम अपने सिक्षर कारे को सहज और सुलब बना सकते हैं ठीक है कुछ विश्राम देकर उनको ये नहीं की लगातार हम दो-चार पीरियड लगातार पढ़ाते ही रह जाए तो विश्राम का सिध्धान भी इसमें जरूरी है अब देखते हैं प्रतिपुष्टी या पूनरबलन इसे हम कहते हैं का सिध्धान फिटबैक प्रतिपुष्टी को इंगलिस में फिटबैक भी कहते हैं चात्रों को पुनरबलन देकर सिक्षर को प्रभावशाली बनाया जा सकता है। उन्हें उनके अच्छे बेवार के लिए पुरस्कृत करिया जाना चाहिए। उनके द्वारा किये गए कारियों की प्रगत के विशय में सूचना है दी जानी चाहिए। चात्र ऐसी इस्थिती में कारे जल्दी समझते हैं और दुहराते हैं। उनमें सिक्षक अच्छी आदतों का विकास कर सकता है। इस प्रकार प्रति पुष्टी एवं पुनरबलन का प्रयोग करके सिक्षर अधिकम प्रक्रिया को प्रभावशाली बनाया जा सकता है। यानि कि यह सिधान इसलिए इंप्रति पुष्टी या पुनरबलन का सिधान क्योंकि अगर किसी छात्र ने कोई अच्छा कारे किया है तो उसे हम अप्रिसियेट कर सकते हैं। कोई अप्रिसियेट काम हम करते हैं, कोई अप्रिसियेट कर देता हैं, तो हमें वह अच्छा लगता है, तो हमें आगे उसको और करने के लिए प्रेरित होते हैं। प्रभावसाली सिक्छड के लिए आवश्यक है कि ग्यानेंद्रियों को उचीत प्रसिक्छड दिया जाए। अधिगम के विभिन पक्षों के लिए विभिन प्रकार की छमताय चाहिए, जो ग्यानेंद्रियों द्वारा ही प्राप्त हो सकती है। ग्यानेंद्रियों द्वारा सिक्छड या सिक्छड प्रभावसाली अधिगम की कुंजी है। यदि छात्र स्वैम प्रयास करके सीखते हैं तो उनका सीखना ज्यादा प्रभावसाली होता है। अधिगम करते हैं, यानि कि स्वैम करेंगे तो स्वैम सीखेंगे भी। उसके लिए उन्हें प्रेणा करनी चाहिए, प्रेणा देना चाहिए और मार्कदर्सन भी देना चाहिए सिक्छक को। तो ये सिख्छक को जानना अधिक इंपोर्टेंट है, स्वैम अधिगम का सिख्धान अब देखते हैं समुव गती की या इसे समुव गती शास्त्र का सिख्धान भी कहते हैं। दोनों नाम हम ध्यान में रखेंगे, समुव गती शास्त्र का सिख्धानत में लिखते हैं, मनोविज्ञान विश्वास करता है कि छात्र समुव में ज़्यादा अच्छा सीखते हैं, अता एक सिख्छक को समुव गती शास्त्र का प्रवाशाले धंग से उप्योग करना चा प्रस्तूत करते हैं उन्हें सिक्षक द्वारा प्रोसाहित किया जाना चाहिए तभी वे बड़े होकर नमीन अविश्कार तथा नमीन खोजे कर सकने में समर्थ हो सकेंगे कि श्रीजनात्मक बालक पता को पहचानने का सिध्धान उन्हें बालक को पहचानने का सिध्धान वह बालक कैसे स्वखुद को अभिव्यक्त कर सकें यहने consort कुछ बहुत कुछ जानता है और अपने मन में ही रखता है ठीक है तो सिक्षक को ये वाला सिध्धन जानना most important है क्योंकि वो जाना रहेगा अभिव्यक्ति का सिध्धन क्या होता है तो वो भालकों को जो एकदम अलग ही बैठे रहते हैं उन्हें सब पता है लेकिन वो बताएंगे कुछ नहीं तो उनके अंदर से वो अभिव्यक्त सकते हैं उनके ज्ञान को बाहर निकाल सकते हैं जैसा कि सिक्षा हमारा सिक्षा का अर्थी है हमारे अंदर के ज्ञान को बाहर निकालना और व्यक्ति के ब्यवहार को परिमार्जित या परिमार्जन करना तो सिक्षक का कारे होता है कि वो बालक को अभिव्यक्ति का औशर प इसको देखते हैं एक अच्छे सिक्षक के साथ चात्रों का बड़ा आत्मिक संबंद होता है हम सभी को बता हम सभी का हम सभी के किसी ने किसी टीचर के साथ आत्मिक संबंद होता है जो हमें टीचर पसंद आता है उसके साथ हमारा आत्मिक संबंद बन जाता है ठीक है सिक्षक और चातर परस पर एक दूसरे को समझते हैं सिक्षक चातरों के साथ साहन भूती रखते हुए उनकी मुश्किलों को सरल बना कर सहयोग दिता है चातरों की अनुभूतियों और विचारों को समझता है तथा सिक्षड अधिगम प्रक्रिया अधिक सक्रिय तथा सरल और प्रभावशाली बन जाती है ठीक है तो एक सिक्षक को इस सिध्धान के पारे में जानकारी इसलिए होनी चाहिए क्योंकि उसे यह नहीं की बहुत इस्ट्रिक्टली वियर्प करना है जात्रों के साथ या उन उनके अंदर क्या होना चाहिए सानुबुति और सहयोग होना चाहिए सानुबुति और सहयोग सिध्धान का ज्यान होना चाहिए ठीक है यह था हमारा सिक्षड का सिध्धान जिसके अंतरगत हमने पढ़ा सिक्षड के मनवेग्यानिक सिध्धान तथा सिक्षड के समाने अब हम देखते हैं जो हमारा आखरी होता है इसमें आखरी नई मतलब निसकर्स इसके बाद हम संदर्व ग्रन सूची लिखते हैं तो देखते हैं निसकर्स यानि के कंक्लूजन क्या निकल क्या आता है इन सब का उसे हम लिखते हैं अपने असाइमेंट में लाश्ट में ठीक ह सिक्षर प्रक्रियाओं की एक ऐसी बेवस्ता है जिसमें एक व्यक्ति दुसरे को ग्यान प्रदान करने के लिए सिक्षर के कारे को संपन्न करने के लिए अनिक प्रकार की क्रियाएं करता है और चात्रों के बेवहार में आत्मियता के साथ पांचित परिवर्तन लाने का प्रय इस द्रिस्टी कोड से सिक्षक केवल एक साधन है उनका कार्य है बालग को सिखाना, शीखने के लिए उसे प्रेरिद करना और इस प्रकार की प्रगत में योग देना ठीक है यह सिक्षक का कार्य होता है अब हम इसमें आगे देखते हैं हमारे असाइमें जो लाश्ट में लिखते हैं पुष्टक का नाम और लेखक का नाम यानि कि किस पुष्टक से हमने यह सारे असाइमेंट का जो मैटर है वो हमने इकठा किया एकत्रित किया और लिखा यह होता हमारा संदर्व ग्रण सूची में यह हम लिखते हैं ठीक है तो हम लिखेंगे पुष्टक का ना नाम और लेखक का नाम जिसमें लिखेंगे पुष्टक का नाम में सिक्षर के सिधांतियों भी दियां और लेखक का नाम में आर के सिंग ठीक है आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आप चैनल पढ़ना है तो प्लीज सब्सक्राइब अब भीडियो पसंद आई हो तो